जन्माष्टमी स्पेशल प्रसाद की recipe कान्हा जी के लिए बनाएंगे आज Kamna Ki rasoi में। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं कामना और Kamna Ki rasoi में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो आज बनाएंगे हम जन्माष्टमी स्पेशल कान्हा जी के लिए प्रसाद। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले मैंने लिए यहाँ पे सूखा हुआ नारियल, जो हमारे घरों में मिल जाता है आसानी से, और ना हो तो बाहर मार्केट में भी मिल जाता है। तो बस इसी नारियल का प्रसाद बनाएंगे। अगर आप इसका ना बनाना चाहें तो रेडीमेड जो नारियल का बुरादा आता है आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पे इस सूखे हुए नारियल का यूज़ करूँगी। इसी से आज हम प्रसाद बनाएंगे। तो इसे आप, एक ऑप्शन है, आप चाहें तो कद्दूकस भी कर सकते हैं, पर फ्रेंड्स मैं इसे कद्दूकस ना करते हुए चाकू से कट कर रही हूँ, बड़े-बड़ी शेप में या बिल्कुल बारीक जैसा आप चाहें इसे कट कर लें। कद्दूकस करने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा मेहनत आपको। मैं आपको एक आसान सा तरीका बता रही हूँ। इसे चाकू से आराम से आप इसे कट कर लीजिए, चाहे मोटी शेप में चाहे बारीक शेप में। और बस इसे पीस लेंगे मिक्सी में डाल के, और इस तरह का इसे, इसका पीसने के बाद ये इस तरह की फॉर्म में आ जाएगा। इतना हमें इसे पीसना है। ये देखिए बिल्कुल अब हमें इसे कद्दूकस करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से भी हम हमारी recipe में यूज़ करेंगे, हमारी recipe बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। और यहाँ पर मैंने कढ़ाई को रखा है अभी गैस पे, और गैस को ऑन नहीं किया है, और उसमें डाल रही हूँ मैं रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ ये ठंडा दूध। ये फुल क्रीम दूध लिया है मैंने, एक गिलास दूध का यूज़ किया है। तो इस दूध को हमने डाल दिया हमारी कढ़ाई में, और अब इसके अंदर अब जाएगा यहाँ पे ये मिल्क पाउडर। तो फ्रेंड्स मैं आपको चम्मच से माप के दिखा रही हूँ कि ये कितना है। तो देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, छः चम्मच के करीब ये पाउडर है, मिल्क पाउडर। और पाउच में ये दो पाउच लिए थे मैंने, जो दस रुपये वाले पाउच आते हैं। तो बस इन्हीं मिल्क, इसी मिल्क पाउडर को हम हमारे दूध में पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ताकि इसमें कोई लम्स, कोई गुठली ना रहे। और ठंडे दूध में मिक्स करना है, गर्म दूध में नहीं। तो अब उसके बाद इस दूध में अच्छे से मिल्क पाउडर को मिक्स करने के बाद हम गैस को ऑन कर लेंगे और इसे लगातार चलाते हुए इसे पकाना है हमें गाढ़ा होने तक। अभी हम इसे लगातार चलाएंगे क्योंकि दूध जो पाउडर वाला दूध है वो नीचे बैठ जाता है, तो चलाते हुए हमें इसे पकाना है। देखिए इसमें बॉईल आ गया है इस तरह से, और ये गाढ़ा होने लगेगा बहुत जल्दी से।
ये देखिए इसमें दूध में हमारे अच्छे से बॉईल आ रहा है और बस अब इसी स्टेज पे हम साथ ही में डाल देंगे इसमें ये चीनी। यहाँ पे मैंने एक बाउल चीनी लिए, ग्राम्स में मापे तो सौ ग्राम के करीब चीनी है और चीनी को डालकर इसे भी चलाते हुए अच्छे से मिला लेंगे चीनी में, चीनी को हम दूध के अंदर। और जब तक हमारी चीनी दूध पक रहे हैं, थोड़े गाढ़े हो रहे हैं, तब तक चलिए थोड़ा सा काम कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ बादाम काजू लिए हैं, इन्हें रफली चॉप कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए, ज़्यादा बारीक भी नहीं रखूँगी और ज़्यादा बड़े बड़े शेप में भी नहीं रखूँगी। इस तरह से आप इन्हें काजू बादाम को कट कर लेंगे हम। ये देखिए, और फ्रेंड्स आपको मैं बता दूँ, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली फ्रेंड्स में मेरी वीडियो शेयर कीजिएगा। बेल आइकन को भी प्रेस करना ताकि आने वाली मेरी हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो हमारे बादाम काजू कट चुके हैं, तो यहाँ पर अब ये देखिए दूध भी हमारा गाढ़ा होने आ गया है, अच्छा से इसका कलर भी चेंज हो गया है। और अब इसमें डाल रहे हैं फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर। एक चम्मच इलायची का पाउडर डाला है मैंने। आप चाहें तो इलायची की जगह केवड़े का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन केवड़ा इलायची दोनों में से किसी एक का ही यूज़ कीजिएगा, दोनों का फ्लेवर अच्छा नहीं आता एक साथ। तो बस, और साथ ही में मैं यहाँ पे दो चम्मच के करीब इसमें ऐड कर दिए मैंने खसखस और साथ ही में मगज़। फ्रेंड्स, खसखस बहुत ज़रूरी है, इसका टेस्ट भी आता है और प्रसाद में, कान्हा जी के प्रसाद में खसखस ज़रूर जाती है, तो खसखस को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा, उसे ज़रूर ऐड करना। तो मगज़ डालने के बाद, खसखस डालने के बाद अब बारी है हमारे बादाम काजू की, जो हमने कट करके रखे हुए थे, इसे भी हम ऐड कर देंगे दूध में और एक बार अच्छे से चला लेंगे। सब चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स करने के बाद अब बारी आती है इसके अंदर हम डालेंगे हमारा ये सूखे हुए नारियल को जो हमने पीस के रखा हुआ था। और फ्रेंड्स, मैंने आपको दिखाया था कि हमने बहुत सारे नारियल पीसे थे, तो उसमें से मैंने एक बड़ा बाउल नारियल का यूज़ किया है सूखे गोले का, क्योंकि आधा मैंने रोक लिया, आधे की मैं दूसरा प्रसाद बनाने में यूज़ करूँगी दूसरी रेसिपी में। तो बस एक बड़े बाउल का ही मैंने अभी इस वक्त यूज़ किया है और सारा सूखा हुआ गोला हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे चलाकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए, इसे डालते ही ये बहुत जल्दी से गाढ़ी फॉर्म में आ जाएगा। अच्छे से अब इसे कंटिन्यू चलाते जाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब तक हमें इसे चलाना है, पकाना है, जब तक कि ये कढ़ाई ना छोड़ने लगे। और इसमें इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए हम मैंने इसमें डाल रही हूँ यहाँ पे तीन चम्मच के करीब फ्रेश हमारी ये दूध की मलाई है, इसका यूज़ किया है मैंने। घी मैंने नहीं डाला है, घी को का यूज़ नहीं किया है, घी के बिना ही आज ये प्रसाद बना रही हूँ, क्योंकि मलाई से और हमारे इंस्टेंट मावे से। तो हमारा ये मलाई मावा वाले नारियल का ये प्रसाद आप देखेंगे बहुत लाजवाब बनेगा फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी बनेगा। और घी का की जगह जो मैंने मलाई का यूज़ किया है वो उसी से, मलाई से ही घी जैसी इसमें शाइनिंग भी आ जाएगी, मलाई भी घी छोड़ती है। तो बस इसी मलाई से हम ये प्रसाद बना रहे हैं। तो फ्रेंड्स एक बार मैं और बता दूं, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो, पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। नहीं पसंद आती है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन कर ज़रूर दिया कीजिए, इससे पता चल जाता है कि आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है। और फ्रेंड्स मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आप लोग कहाँ से ये वीडियो देख रहे हैं और आपको मेरी वीडियो रेसिपी कैसी लगती है। तो बस अब ये अच्छी तरह से हमारा सेट हो चुका है, ये अच्छी तरह से इसने कढ़ाई छोड़ दी थी। और बस इसे ठंडा करने के बाद हम इसे हाथों से टच करते हुए थोड़ा थोड़ा सा पार्ट लेके गोल कर लेंगे और बीच में इस तरह से उंगली से या अंगूठे से इसमें एक गैप देंगे। और ये देखिए मैं इसी तरह से सारे बना लूँगी। आपको एक और दिखा रही हूँ। थोड़ा सा पार्ट लेके हमने हमारे मिश्रण का इस तरह से इसमें उंगली से इसमें स्पेस दिया है थोड़ा सा। और ये देखिए हमारे मलाई मावा के नारियल के पेड़े बनकर तैयार हैं, लेकिन ये भी थोड़े खाली खाली लग रहे हैं, इनको हम गार्निश करेंगे। तो गार्निश करने के लिए मैंने यहाँ पे क्या किया है फ्रेंड्स, मैंने लिए हैं ये नारियल का बुरादा और इसमें डालें बारीक पिस्ते की कतरन चॉप करके, और इसे अंदर हम इसमें जो हमने स्पेस बनाया था पेड़े में, तो हम इसके अंदर अब ये नारियल का बुरादा और हमारे पिस्ते को फिल कर देंगे। और ये देखिए इनकी लुक देख लीजिए, ये बहुत खूबसूरत लगेंगे। इसी तरह से हम हमारे सारे मलाई मावा नारियल के पेड़े में इन्हें हम फिल कर लेंगे, नारियल के बुरादे को और साथ ही में हमारे बारीक कटे हुए पिस्ते को। इससे देखिए गार्निश करते ही इसमें हमारे नारियल के पेड़े में कितनी अच्छी खूबसूरत सी लुक आ गई है। और हमारे कान्हा जी का इसी बात पे प्रसाद भी बनकर तैयार हो गया है फ्रेंड्स। तो आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है मुझे ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में। और फ्रेंड्स ये देखिए मैं आपको इसे दिखा भी देती हूँ कितना सॉफ्ट एकदम एकदम मलाई मावे वाला एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट हमारा प्रसाद बना है, मुंह में जाते ही घुल जाएगा, इतना लाजवाब है। आप इसी का भोग चढ़ाएंगे आज हम कान्हा जी को। बहुत लाजवाब सा हमारा ये प्रसाद बना है फ्रेंड्स। प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली फ्रेंड्स में मेरी वीडियो को शेयर कीजिए।
और फ्रेंड्स, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करना, नहीं पसंद आती है तो डिसलाइक भी करना। आपका लाइक और डिसलाइक दोनों ही हमारे लिए बहुत मैटर करते हैं। और अपनी राय आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना, आप कहाँ से हो मुझे ये भी जानना है तो ये भी कमेंट बॉक्स में बताना। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर किसी रेसिपी में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय और हैप्पी जन्माष्टमी। Thank you.